स्वागत है आपका OYSPA न्यूज में। आज हम बात करते हैं राजस्थान पॉलिटिकल क्राइसिस के ऊपर। क्या गहलोत अपनी सरकार बचाने में कामयाब रहेंगे? जब से scindia बागी हुए तब से पायलट और भाजपा के बीच तीन बार संपर्क हुआ। भाजपा ने पायलट को तभी कश्मीर के उपराज्यपाल का पद ऑफर किया था, लेकिन तब वे नहीं माने। जब मार्च में मध्य प्रदेश कांग्रेस में बगावत हुई थी, उसी वक्त भाजपा ने सचिन पायलट से भी संपर्क किया था। दरअसल उनकी मौजूदा बगावत को भी ज्योतिरादित्य scindia के भाजपा में शामिल होने से जोड़कर देखा जा रहा है। भाजपा पायलट को अपने पाले में करने की अब तक तीन बार कोशिश कर चुकी है, लेकिन कामयाबी नहीं मिली। भाजपा की पहली कोशिश पायलट को कश्मीर का ऑफर। जब scindia बगावत कर कांग्रेस से अलग हुए थे, तभी भाजपा ने पायलट से संपर्क किया था। सूत्रों ने OYSPA को बताया कि भाजपा ने पायलट को जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल पद का ऑफर दिया था। इसके पीछे की सोच यह थी कि पायलट वहां के पूर्व सीएम फारूक अब्दुल्ला के दामाद हैं, इसीलिए वे वहां की स्थिति को संभाल लेंगे। सूत्र बताते हैं कि तब पायलट ने राजस्थान छोड़ने से इनकार कर दिया था। भाजपा की दूसरी कोशिश राज्यसभा चुनाव। पायलट के कश्मीर का ऑफर ठुकराने के बाद भी भाजपा लगातार कोशिश करती रही। राज्यसभा चुनाव में भी भाजपा ने पायलट को अपने पाले में करने की कोशिश की थी, लेकिन तब भी बात नहीं बन पाई थी। पायलट ठीक ठाक संख्या बल नहीं जुटा पाए थे। भाजपा की तीसरी कोशिश, इस बार भी जफर इस्लाम का कनेक्शन। सूत्रों के मुताबिक रविवार दोपहर ज्योतिरादित्य scindia की अपने पुराने साथी सचिन पायलट से दिल्ली में मुलाकात हुई। इसके बाद भाजपा प्रवक्ता जफर इस्लाम ने पायलट से संपर्क किया। इस चर्चा के बाद जफर इस्लाम ने लगातार भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को अपडेट दिया। जफर इस्लाम वही नेता हैं जिन्होंने ज्योतिरादित्य scindia को भाजपा में शामिल करने में अहम भूमिका निभाई थी। मार्च में scindia भाजपा में शामिल हुए थे और 11 मार्च को ज्योतिरादित्य scindia ने भाजपा ज्वाइन की थी। उनके साथ कांग्रेस के 22 विधायकों ने भी पार्टी छोड़ दी थी। मामला सुप्रीम कोर्ट पहुंचा और बहुमत परीक्षण से पहले ही सीएम कमलनाथ को इस्तीफा देना पड़ा। इस तरह प्रदेश में भाजपा की फिर से सरकार बनी और वहीं भाजपा ने scindia को अपने कोटे से राज्यसभा भेज दिया। तो अब ये देखना दिलचस्प होगा कि क्या ज्योतिरादित्य scindia के तर्ज पर ही सचिन पायलट कांग्रेस का साथ छोड़ भाजपा में शामिल होते हैं या फिर अपनी कुछ शर्तों के साथ कांग्रेस में बरकरार रहेंगे। और क्योंकि सचिन पायलट ने कहा कि वो BJP का हाथ नहीं थामेंगे, तो कुछ अटकलें ये भी लगाई जा रही हैं कि वो अपनी एक खुद की अलग पार्टी बना सकते हैं। लेकिन जैसा हम सब जानते हैं, राजनीति में कुछ भी संभव है। तो पल पल की अपडेट्स और ताज़ा तरीन खबरों के लिए जुड़े रहिए OYSPA न्यूज़ के साथ। धन्यवाद।